नगत मूल्य ग्याद करना किष्टी होजना में प्रत्तेक समान किष्ट की राशी, किष्टों की संख्या, बयाज की दर, तथा तत्काल नगत भुगतान की राशी दी गई हो तो वस्तू का नगत मूल्य ग्याद किया जा सकता है आईए एक उधारन से समझें उधारन 18 एक साइकल 500 रुपे ततकाल नगत भुगतान तथा 1210 रुपे की दो समान वार्षिक किष्टों पर उपलब्ध है यदि ब्याज की दर 10 प्रतिशत वार्षिक हो तो साइकल का नगत मुल्ले ग्याद कीजिए उधारन 18 हल प्रष्ट में साइकल का नगत मुल्ले ग्याद करने के लिए कहा गया है तो हम मान लेते हैं कि साइकल का नगत मुल्ले एक्स रुपे है और उसके लिए जो तत्काल लगत भुगतान किया गया है वा है 500 रुपे किष्ट बताई गई है 1210 रुपे की दो समान वाशिक किष्टें याने की प्रतम किष्ट बराबर 1210 रुपे और ब्याज की दर जो कही गई है वह दी गई है ब्याज की दर बराबर 10 प्रतिशत वार्शिक साइकल का नगत मूल्य हमने एकस रुपे लिया है और तत्काल नगत भुगतान 500 रुपे का है तो नगत भुगतान के बाद की शेश राशी हम ग्याद कर सकते है नगत भुगतान के बाद शेश राशी बराबर होगा बराबर एकस रिण 500 रुपे इसलिए हम अब एकस रिण 500 रुपे का एक वर्ष बाद का मिश्रधन भी ग्याद कर सकते हैं उसकी गड़ना हम मिश्रधन के लिए जो सूतर है उससे कर सकते हैं क्योंकि गड़ना जो हो रही है वो वार्षिक हो रही है तो हम कहेंगे मिश्रधन बराबर मूलधन गुणित एक धन आर बटे सो पूरे की घात एन जहां मूलधन हमारा यहाँ पर है एक सरेंट पांच सो एक धन आर याने की ब्याच की दर जोगी दी गही है वो है दस तो दस पटे सो और गड़ना एक वर्ष के लिए हो रही है तो एन हो गया एक चलिए आगे हल करते हैं तो हमें एक वर्ष बात का जो मिश्रधन प्राप्त हो रहा है वो हो गया एक सरेंट पांच सो गुणित एक धन 10 बटे 100 पूरे की घात 1 इसे हल कर ले तो हमें मिलेगा X रेंड 500 इसे 10 के पाहडे से हल करने पर यह हो जाएगा 1 बटे 10 यानि की 1 धन 1 बटा 10 घात 1 है इसलिए उसे हम 1 धन 1 बटे 10 के रुप में लिख सकते हैं और अब यह हो गया X रेंड 500 और इसे हल करने पर मिलेगा 11 बटे 10 इसे समी करने एक मान लेते हैं और अब हम ज्याद कर सकते हैं प्रथम किष्ट के भुपतान के बाद 6 रकम कितनी होगी प्रथम किष्ट के भुपतान बाद 6 रकम की गढ़ना हम कर सकते हैं याने की यह क्या है दूसरे वर्ष का मूलधन यह है दूसरे वर्ष का मूलधन इसका मान कितना हो जाएगा एक्स रिन पाँचसो गुणित ग्यारा बटे दस रिन किष्ट के राशी याने की एक हजार दोसो दस रुपे एक्स रिन पाँचसो गुणित ग्यारा बटे दस रिन एक हजार दोसो दस रुपे चलिए आगे हल करते हैं दूसरे वर्ष के लिए जो मूलधन हमें प्राप्त हुआ है दूसरे वर्ष का मूलधन बराबर ग्यारा गुणित एक्स रिन पाँचसो पटे दस रिन एक हजार दोसो दस रुपे अब हम इसकी सहाइता से दूसरे वर्ष के अंत में मिश्रधन ग्याद कर सकते हैं दूसरे वर्ष के अंत में मिश्रधन बराबर होगा मूलधन गुणित एक धन दर बटे सो पूरे की घात समय इसमें हम मान रखले तो हमें मूलधन का मान मिलेगा एकस रिंड पात सो गुणित ग्यारा बटे दस रिंड एक हजार दो सो दस गुणित एक धन दर हमारी दस प्रतिशत याने कि दस बटे सो और गणना पुना एक वर्ष की हो रही है इसलिए समय एक वर्ष का इसे आगे सरल करते हैं तो हमें मिलेगा एकस रिंड पात सो गुणित ग्यारा बटे दस रिंड एक हजार दो सो दस और इसे हल करने पर दस का पहाड़े से हम इसे हल कर ले तो दस से कम दस दस दहम सो तो हमें मिला है एक धन एक बटे दस घात एक है इसलिए वह संख्या वही रहेगी एक दन एक बटे दस पुना एकस रिंड पांच सो गुणित ग्यारा बटे 10, रिन 1210 और इसे सरल करने पर मिलेगा 11 बटे 10 चलिए आगे हल करते हैं हमने देखा कि दूसरे वर्ष के अंत में जो मिश्रधन मिला हमें वह है पराबर एक्स रिन 500 गुणित 11 बटे 10 रिन 1210 पूरे के गुणे में 11 बटे 10 अब दूसरे वर्ष के अंत में जो मिश्रधन है वही दूसरे वर्ष की दे किश्ट राशी होगी इसलिए हम कहेंगे दूसरे वर्ष के अंत में दूसरे वर्ष के दे किश्ट के बराबर होगा और प्रत्यक महा की जो किश्ट के राशी है वह कितनी है 1210 रुपे याने की एक्स रिन 500 गुणित 11 बटे 10 रिन 1210 पूरे के गुणा में 11 बटे 10 यह मान बराबर होगा दूसरे वर्ष की दे किश्ट राशी याने की 1210 रुपे के चलिए इसे आगे हल कर ले एक्स रिन 500 गुणित 11 पूरे के बटे 10 रिन 1210 बराबर हम लिख सकतें 1210 गुणित 11 बटे 10 को हम पक्षानतर रुप में ले जाएंगे तो वह यहां पर हमें प्राप्त होगा कोड़े 10 बटे 11 के रूप में इसे सरल कर ले पुना जो प्राप्त होगा वह होगा एक्स रिन 500 गुणित 11 बटे 10 रिन 1210 बराबर आप इसे हल करेंगे तो हमें मिलेगा 11 के पाड़े से करें तो 11 एकम 11 और यह हो जाएगा 110 बर याने की 110 गुणित 10 तो यहां पर हमें प्राप्त होगा 1100 चलिए इस पत को आगे हल करेंगे हमें जो समिकरन प्राप्त होगा था वह है एक्स रिन 500 गुणित 11 बटे 10 रिन 1210 बराबर 1100 इसे पुना हल करेंगे तो मिलेगा एक्स रिन 500 गुणित 11 बटे 10 बराबर 1100 और 1210 का पक्षानतर करने पर वह हो जाएगा धन 1210 दाए पक्ष में इन दोनों को जोडने पर हमें मिलेगा 2310 रुपे और यहाँ पर एक्स रिन 500 गुणित 11 बटे 10 आगे और हल करते हैं एक्स रिन 500 बराबर हम लिख सकते हैं 2310 गुणित 10 बटे 11 अगला पत सरल करने पर हमें मिल जाएगा 2100 जो की पुना हलो के देगा 2100 धन 500 इस प्रकार एक्स का मान हमें प्राप्त हुआ 2600 तो साइकल का नगद मूल्य जो होगा वो 2600 रुपे होगा इस प्रकार प्रश्न हल हुआ